हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं अपने चैनल पे आप सबका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, इस वक्त मैं देखना चाहती हूँ रेत की भविष्यवाणी से कि आपके पार्टनर इस रिश्ते को लेकर क्या कुछ सोच रहे हैं और क्या कुछ इनके दिल और दिमाग में चल रहा है। और मैं यहाँ देखना चाहती हूँ कि इस रिश्ते को लेकर क्या उनकी ट्रू इंटेंशन है, ठीक है? क्यों इतने ये कंफ्यूज रहते हैं और एक्शन नहीं लेते हैं? तो ये रेत की भविष्यवाणी से मैं देखना चाहूँगी। शॉर्ट सा वीडियो लेकर आई हूँ डियर। इस रिश्ते को लेकर वो आखिर क्यों डिसीज़न नहीं ले पा रहे, क्यों इतने कंफ्यूज्ड हैं? चलिए यहाँ देखती हूँ। कृष्ण भगवान गाइड करेंगे। ओम चैंटिंग ओम चैंटिंग से पीस और शांति और स्वास्तिक से सुख शांति समृद्धि आती है। ओम से पीस और शांति, बैलेंस और पॉजिटिविटी आती है और यहाँ पे स्वास्तिक से सुख शांति समृद्धि आती है। अब चलिए मैं यहाँ देखती हूँ कि इतने कंफ्यूज क्यों हैं इस रिश्ते को लेकर। गाइड करेंगे, दिव्य शक्ति गाइड करेंगे, कृष्ण गोविंद गाइड करेंगे। देखिए डियर, यहाँ पे आपके पर्सन ने कहीं ना कहीं पास्ट में आपको मिसजज किया, ठीक है, आपको प्यार भी किया, मिसजज भी किया, ठीक है, लेकिन कहीं ना कहीं किसी की बातों में भी आते रहे हैं, ठीक है। कोई भी इनके कानों में आपके खिलाफ कुछ भी डाल दिया तो डाल दिया और इनके कान में वो बात कहीं ना कहीं घर कर जाती थी। दूसरों के बात में बहुत जल्द आते थे, जहाँ आप दोनों में ट्रस्ट इशू भी हुई है। आप दोनों को रिश्ते में यहाँ पे ट्रस्ट इशू बहुत स्ट्रांग दिख रहा है, जहाँ आप दोनों के रिश्ते खराब हुए। अगर ये पर्सन मैरिड है तो कहीं ना कहीं आपने कुछ ऐसे बातें बोले हैं उनकी फैमिली के लिए या फिर थर्ड पार्टी के लिए कि आप कुछ डिसीजन लो और आपके साथ वो कमिटमेंट करें, ठीक है, आपके साथ वो मैरिज करें। ये पर्सन शुरू में फ़र्स्ट टाइम इन्होंने बहुत आपसे बातें की, प्यार किया, अनकंडीशनल लव किया, लेकिन जैसे जैसे आप इन पर दबाव देने लगे, आपसे इन्होंने डिस्टेंस मेंटेन करना शुरू कर दिया, क्योंकि इनकी फैमिली बहुत, फैमिली से बहुत अटैचमेंट है, अपने पेरेंट्स की बहुत रिस्पेक्ट करते हैं। अगर ये मैरिड हैं तो कहीं ना कहीं ये कसम कसम में है, ठीक है। तो कभी-कभी इनके दिमाग में बहुत सारे सवाल जवाब आते थे पास्ट में कि ये सही नहीं है, हमें लाइफ में आगे बढ़ना चाहिए, और इन्होंने डिसीजन लिया लाइफ में आगे बढ़ने का, और कहीं ना कहीं आपसे इन्होंने मूव ऑन करने की कोशिश की, बट ये ऑन ऑफ सिचुएशन रहा। करेंट एनर्जी में इस पर्सन की हालत ऐसी की तैसी है। इन्होंने जो भी डिसीजन लिया है पास्ट में, उनसे ये बहुत ज्यादा दर्द और पेन में है। अब ये डिसीजन तो लेना चाहते हैं, लेकिन इस वक्त भी कसम कसम में है, क्योंकि अगर इनके लाइफ में पेरेंट्स है, फैमिली है और मैरिड हैं तो भी डियर ये किसी को खोना नहीं चाहते हैं। ट्रू इंटेंशन इसकी ये है, ये किसी को खोना नहीं चाहते हैं, सबको प्यार करना चाहते हैं, सबको अपनी खुशी देना चाहते हैं, क्योंकि ये पर्सन सबके बारे में सोचते हैं। लेकिन आपके बारे में इनको अब ये सोच बदल रही है कि सही वक्त पर इनको डिसीजन ले लेना चाहिए था और इस वक्त इनकी एनर्जी ऐसी है कि कहीं ना कहीं इनके मन में, इनके दिल और दिमाग में, इनके थॉट्स में अभी इस वक्त आप चल रहे हो। ये कहीं से निकलना चाहते हैं, खुद को हील करना चाहते हैं और आपके साथ एक नए फ्रेश स्टार्ट की तरफ बढ़ना चाहते हैं। आप तक पहुंचने की ये कोशिश करें जिस भी तरह से, चाहे आप अगर आपने अपने घर को चेंज किया है, सिटी को चेंज किया है, मोबाइल नंबर चेंज किया है या किसी भी तरह से ये आपके तक पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि इन्हें पता है कि उन्होंने क्या खोया है और ये कहीं ना कहीं इनके दिल में जो बातें चल रही है वो है मैरिज से रिलेटेड, आपसे मिलने से रिलेटेड। कहीं ना कहीं उनकी गलतियों का एहसास है और आप दोनों में जो भी गलत फहमियां हुई है, ट्रस्ट इशू हुआ है, उसको वो क्लियर भी करना चाहते हैं। तो इस तरह की एनर्जी है, क्योंकि देखिए इनके मन में कोई भी कुछ बोलता है तो यहाँ the moon की एनर्जी आ रही है, तो ये पर्सन एकदम से उस पर रिएक्ट करते हैं, फिर बाद में पछताते हैं कि मैंने क्या किया। तो ये किसी की बातों में भी जरूर आते हैं और थोड़ी देर के बाद ये पछताते भी हैं। लेकिन आपके खिलाफ कोई भी है, the moon की एनर्जी है, किसी के बातों में भी आते हैं और कोई इनके कानों में भी डाल रहा है। लेकिन इस वक्त करंट एनर्जी में ये है कि डियर ये पास्ट में तो जो भी इन्होंने गलती की, अब ये आपके तरफ एक्शन लेना चाहते हैं और आपको ढूंढ रहे हैं किसी तरह आप तक पहुंचने की, या फिर आप दोनों में कांटेक्ट भी है तो भी, या फिर ना है तो भी डियर, ठीक है। लेकिन अगर आपने ब्लॉक करके रख दिया है या नंबर चेंज किया है, आपने सिटी चेंज कर दी, घर चेंज कर दिया, ये पर्सन किसी न किसी रूप में आपको स्पाइक करें, आप तक पहुंचने की ये बहुत ज्यादा कोशिश करते हुए नजर आ रहे हैं इस वक्त। तो करेंट एनर्जी में ये पर्सन बहुत ही परेशान है, आप तक पहुंचने की कोशिश हो रही है, अंदर से इनको गिल्ट है कि उन्होंने जो भी किया है, पास्ट में डिसीजन लिया था, उन, उन डिसीजन को let go करना चाहते हैं, एक नई शुरुआत की तरफ बढ़ना चाहते हैं। लेकिन इस वक्त ये पर्सन कहीं ना कहीं अभी भी करेंट एनर्जी में खुद को हील करना चाहते हैं, कसम कसम है, और आपको बहुत ज्यादा इस वक्त ढूंढते हुए नजर आ रहे हैं। कम्युनिकेशन करना चाहते हैं, लेकिन इनके अंदर डर है कि कहीं आप उनको इग्नोर ना कर दो, इनको मिसजज ना कर दो, इनको किसी तरह से हट ना कर दो कि ये कहीं ना कहीं एकदम बिल्कुल ये डिस्टर्ब हो जाए और इनकी दुनिया, इनकी घर, फैमिली बिल्कुल बर्बाद हो जाए। और देखिए आपकी एनर्जी इतना मायने रखती है उनके लिए कि आप अगर ऐसा करोगे उनकी दुनिया बर्बाद हो जाएगी, ऐसी भी एनर्जी है। तो देखिए किस तरह के थॉट्स है कि आपके बारे में क्या कुछ सोचते हैं, कि आपकी बातों से हीलिंग भी मिलती है। अगर आपने इनको मतलब कुछ बद्दुआ दे दी उससे भी डर है, तो हर तरह से इस पर्सन को दर्द है, क्योंकि इनको एहसास है कि आप बहुत कीमती चीज हो और बहुत ही अनमोल हो और बहुत ही खूबसूरत हो, आप उनकी एंजल हो। लेकिन ये पर्सन कसम कसम आप तक पहुंचने की इस वक्त कोशिश हो रही है, कहीं ना कहीं गलतियों को एहसास करते हुए एक कसम कसम है, लेकिन इस वक्त वो डिसीजन भी नहीं ले पा रहे हैं। लेकिन एक खोज है आप तक पहुंचने की, आपको मनाने की, फिर से नई दुनिया खिलखिलाने की, एक नई शुरुआत करने की, इस तरह करेंट एनर्जी में आपके पर्सन की है। तो शॉर्ट सा रेत की भविष्यवाणी लेकर आई थी डियर, ये डिवाइन डिवाइन की तरफ से ऐसा मुझे मैसेज आ रहा था, इसलिए मैं करेंट एनर्जी में मैं ये निकालकर वीडियो आपके लिए लेकर आई हूँ। तो मैं जल्द बनाती नहीं हूँ, लेकिन मैं शॉर्ट सा वीडियो आपके लिए लेकर आई हूँ, क्योंकि ये कहीं ना कहीं चैनल मैसेज है, इसलिए मैं आप तक पहुंचा रही हूँ। लेकिन इस वक्त आपको खुद पर फोकस करना है, ओके, सिर्फ खुद पर फोकस करना है, सेल्फ लव और सेल्फ हीलिंग करनी है, इंट्यूशन पावर को फॉलो करना है, डिवाइन से कनेक्ट रहना है, ग्रेटिट्यूड शो करना है। वीडियो अच्छी लगे तो जरूर लाइक शेयर कमेंट करें। Thank you so much and God bless you.